नमो नाराइन मित्रो कैसे हैं आप सब? मुझे उमीद है आप सब ही अच्छे होंगे, स्वस्त होंगे, एबं मजे में होंगे दोस्तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने बाला हूँ कि भी नाम वाले जातक एबं इबं इबं इनाम वाले जातक यदि किसी भी प्रकार के शंबंध में आते हैं तो आपको शादी करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए दोस्तो यदि आप ये जानना चाहते हैं तो वीडियो आपको सुनना चाहिए लेकिन सबसे पहले क्या करना है आपको वीडियो लाइक कर देना है साथ में चैनल को शब्सक्राइब कर देना है एबम वीडियो के नीचे में अपना नाम कमेंट कर देना है एबम वीडियो को ध्यान से सुनना है तो आईए अब वीडियो की सुरुवाद करते हैं मित्रो भी नाम वाले जातक एबम ई नाम वाले जातक यदि किसी भी प्रकार के शंबंध में आते हैं तो आप दोनों के बीच में एक शमानता बहुत ज्यादा होती है इस नाम के जो भी जातक होते हैं वो हमेशा अपने जीवन में एक दूसरे के विचारों का सम्मान बहुत ज्यादा इमानदार होते हैं बहुत ज्यादा वफादार होते हैं एबम कभी भी अपने जीवन में अपने जीवन साथी के साथ में कोई भी छल कपट या कोई भी धोखा धड़ी नहीं करते हैं मित्रो इसके अलाबा यदि हम भी नामवालों की बात करें तो भी नामवाले जो भी जातक होते हैं वो हमेशा अपने जीवन में बहुत ज्यादा शांत होते हैं बहुत ज्यादा गंभीर होते हैं ये कभी भी अपने जीवन में किसी भी काम को करने में जल्दबाजी नहीं क किसी भी काम को करना है तो उस काम को कड़ेंगे लेकिन उस काम को करने से पहले उसके बाड़े में साड़ी बातों को पता करते हैं। इब हम ये अपने जिद के सामने में किसी और इंसान की बातों को किसी और इंसान के बिचारों को महत्तु नहीं देते हैं। इब हम ये हमेशा अपनी सुरक्षा को सबसे पहले सबसे जयादा महत्तु देते हैं। यदि हम ये जानना चाहें कि आपको साधी करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। दोस्तों आप दोनों के बीच में जो बंधन बनेगा वो बहत जयादा मजबूत रहेगा। यदि कि आपको शाधी अवश्य करनी चाहिए। दोस्तों मुझे उम्मीद है अब तक आपने वीडियो लाइक कर दिया होगा। शाथ में वाइटी मिस्त्रा को आपने सब्सक्राइब कर दिया होगा। एबं वीडियो के नीचे में अपने इष्ट देवता का नाम आप कमेंट अवश्य कर दे। एबं वीडियो को वाट्सेप में, फेस्बुक में, इंस्टाग्राम हर जगह सेयर कर दे। ताकि आपके शंपर्क में जो भी लोग हों, सभी लोग वीडियो देखें। एबं अपने दांपत्य जीवन के बाड़े में, अपने प्रेम जीवन के बाड़े में साड़ी बातें पता कर सकें। तो हम सब मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में धन्यवद।